इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pariwave CR 12.5 Tablet एक प्रकार का एंटी डिप्रेसेंट है जो सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर यानी कि एसएसआरआई दवाओं के समूह से संबंधित होता है। यह व्यापक रूप से अवसाद और चिंता संबंधी स्थितियों जैसे जुनूनी बाध्यकारी विकार और आतंक विकार के इलाज के लिए निर्धारित है। Pariwave CR 12.5 Tablet कई लोगों के मूड में सुधार करके और चिंता और तनाव से राहत देकर अवसाद से उबरने में मदद करता है। इसे भोजन के साथ अथवा बिना लिया जा सकता है। खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यकता है यह आपके डॉक्टर द्वारा तय किया जाएगा ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। आपका डॉक्टर आपको कम खुराक पर शुरू कर सकता है और इसे धीरे धीरे बढ़ा सकता है। अपने डॉक्टर से बात किए बिना खुराक में बदलाव न करें या इसे लेना बंद न करें, भले ही आप ठीक महसूस करें। ऐसा करने से आपकी स्थिति और खराब हो सकती है या आप वापसी के अप्रिय लक्षणों यानी कि चिंता, बेचैनी, धड़कन, चक्कर आना, नींद में गड़बड़ी आदि से पीड़ित हो सकते हैं। अधिक से अधिक लाभ पाने के लिए इस दवा को नियमित रूप से प्रतिदिन एक ही समय पर लें। अगर आपको सोने में परेशानी होती है तो आपका डॉक्टर आपको सुबह इसे लेने की सलाह दे सकता है। आपको बेहतर महसूस करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। यदि आपको चार सप्ताह के बाद भी कोई सुधार नहीं दिखाई देता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। Pariwave CR 12.5 Tablet के कुछ सामान्य Side effects में जी मिचलाना, थकान, मुंह सूखना, भूख न लगना, पसीना बढ़ जाना, चक्कर आना, घबराहट, कंपकंपी, अनिद्रा यानी कि नींद में कठिनाई और कब्ज शामिल हैं। यौन इच्छा में कमी, स्खलन में देरी और स्तंभन दोष जैसे यौन दुष्प्रभाव भी देखे जा सकते हैं। अपने चिकित्सक को तुरंत बताएं यदि आपका मूड अचानक खराब हो जाता है या खुद को नुकसान पहुंचाने के बारे में कोई विचार आता है। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको मिर्गी यानी कि जब्ती विकार या दौरे, मधुमेह, यकृत या गुर्दे की बीमारी, हृदय की समस्याएं या ग्लूकोमा है। ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकते हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। कुछ अन्य दवाएं इसके काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती हैं, विशेष रूप से अन्य एंटीडिपेंटेंट्स और दवाएं जिन्हें एमएओ इनहिबिटर कहा जाता है। कृपया अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए आप ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।